सब्सक्राइब कीजिए job now 247.com को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, आज इस वीडियो में ना मैं दो बड़ी कंपनी में वैकेंसी की अपडेट लेकर के आई हूँ। पहली कंपनी आपकी बहुत बड़ी कंपनी है जिसका नाम है apollo pharmacy और दूसरी कंपनी भी बहुत बड़ी है, इसका नाम है Vodafone. गाइस, दोनों ही कंपनी में काफी सारी पोस्ट पर भर्ती आई है। apollo pharmacy की बात करें तो अगर आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th पास है, अगर आपने 10th पास की है, आपके पास फार्मेसी से रिलेटेड कोई डिग्री नहीं है, कोई डिप्लोमा नहीं है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास फार्मेसी से रिलेटेड कोई डिग्री है जैसे कि बी फार्मा, एम फार्मा, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड कंपनी की बात करें जिसका नाम है Vodafone, यहाँ पर ग्रेजुएशन कैंडिडेट के लिए अगर आपने बी कॉम की है, बी बी ए की है, बी सी ए की है, बी टेक की है, तो आपके लिए यहाँ पर काफी सारी अपॉर्चुनिटी आई है। आज इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको दूंगी पूरी जानकारी कि कैसे आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं तो आपको पता होगा कि मैं हर एक वीडियो में आपको प्रॉपर तरीके से अप्लाई करके भी दिखाती हूं। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर रेगुलर बेसिस पर मैं आप सभी के लिए जॉब वैकेंसी की update, personal interview, business ideas जैसी वीडियोस लेकर के आती रहती हूँ। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस रेड बटन को दबा दीजिए, प्लस बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कशन करेंगे apollo pharmacy की जो वैकेंसी आई है, एंड then second में हम डिस्कशन करेंगे Vodafone की वैकेंसी। लेकिन इन वैकेंसी की डिटेल इंफॉर्मेशन देने से पहले मैं आपको एक अपडेट के बारे में बताना चाहूंगी जो कि Unacademy की तरफ से है। Unacademy अपने काफी सारे फ्री ऑफ कॉस्ट वर्कशॉप लेकर के आया है। अगर आपने मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग की है और वाकई में आप इसी लाइन में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो ये वर्कशॉप्स आपके लिए बहुत ही ज्यादा जो है फ्रूटफुल होने वाली है। काफी कुछ आपको यहाँ पर सीखने को मिलने वाला है और अच्छी बात यह है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। जी हाँ दोस्तों, तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि ये जो वर्कशॉप है ये basically electrical, electronic, mechanical and civil engineering candidate के लिए होने वाली है। और इस वर्कशॉप की खासियत ये है कि इसके जो एजुकेटर है ये बहुत बड़ी कंपनी जैसे कि Tata Motors, Larsen and Toubro जैसी बड़ी कंपनी से आने वाले हैं, जो कि अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेंगे, आपको गाइड करेंगे कि आप कैसे अपना करियर इनमें बना सकते हैं। साथ ही साथ जैसे कि ये सर्टिफाइड वर्कशॉप है तो इसमें मिलने वाले सर्टिफिकेशन को आप अपनी लिंक्डइन प्रोफाइल पर या फिर अपने रिज्यूमे में भी यूज कर सकते हैं। तो चेकआउट कीजिए गाइस, इसकी सारी डिटेल्स मैंने आपको दे दी है। अप्लाई करने का लिंक भी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जल्दी से चेकआउट कीजिए और इसके लिए जरूर अप्लाई कीजिए। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे चलते हैं डायरेक्टली मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर और जानते हैं इन वैकेंसी की प्रॉपर जानकारी। सो गाइस आप यहाँ पर मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं कि मैंने apollo pharmacy की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आप सभी के सामने खोल रखी है और यहाँ पर जो इनका करियर पेज है वो ओपन अप करके रखा है। अब आपको एक चीज मैं बता दूं कि यहाँ पर जो भी वैकेंसी आई है ना ये बेसिकली लोकेशन वाइज आई है और सिर्फ पांच ही पोस्ट पर, यानी कि pharmacy trainee, apprentice, pharmacist, pharmacy assistant, product adviser, community champion, इन्हीं प्रोफाइल में ये वैकेंसी आई है और सिटी वाइज आई है। तो यहाँ पर आप जब भी इनकी वेबसाइट पर आएंगे ना तो आपको ये वैकेंसी अपनी सिटी वाइज जो है चेकआउट करनी होगी और उन्हीं के बेसिस पर आपको अप्लाई करना होगा। तो फर्स्ट वैकेंसी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर 10th पास कैंडिडेट के लिए भी वैकेंसी आई है, तो वो फार्मेसी ट्रेनी की वैकेंसी है। यहाँ पर आपको अपनी सिटी चेकआउट करनी होगी, तो मैं यहाँ पर दिल्ली डाल देती हूँ। सर्च जॉब के बटन पर जब मैं क्लिक करूंगी फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकेंगे। फार्मेसी ट्रेनिंग की जो वैकेंसी आई है इसकी प्रॉपर जानकारी आप सभी के सामने खुल करके आ जाएगी। आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं गाइज, एक एक चीज यहाँ पर दी गई है, क्या आपको यहाँ पर काम करना होगा, क्या क्या चीजें आपको हैंडल करनी होगी। क्वालिफिकेशन आप यहाँ देख सकते हैं, एसएससी, इंटर या डिग्री। अगर आपने 10th पास की है या 12th पास की है या अगर आपके पास कुछ स्पेसिफिक डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एकदम फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं या जिनको फार्मेसी में एक्सपीरियंस है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। गाइस इस वैकेंसी में आपको प्रॉपर तरीके से जो बेसिक स्टोर्स पर काम होता है वो करना होगा, जिसकी पूरी डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। आप इसे रीड आउट कर सकते हैं, इसके साथ साथ आप यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं। अगर आपने 10th पास की है और आप 10th पास के बेसिस पर आगे चल करके फार्मेसी लाइन में अपना करियर बनाना चाहते हैं, आपने बी बी फार्मा नहीं की या फिर डी फार्मा नहीं करी, या फिर अगर आप ये कर रहे हैं कोर्सेज और साथ ही साथ आपको एक्सपीरियंस भी चाहिए, तो अपोलो फार्मेसी जैसी बड़ी कंपनी में जो आपको एक्सपीरियंस मिलेगा ना वो आगे चल करके बहुत ही ज़्यादा आपके लिए फ्रूटफुल होगा। तो आप उस बेसिस पर भी कर सकते हैं। अगर आप अपने लिए कोई रोजगार ढूंढ रहे हैं, आप, आप काम सीखना भी चाहते हैं और आगे बढ़ना भी चाहते हैं, तो भी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों उन कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पर वैकेंसी आई है जिनके पास बी फार्मा, डी फार्मा की डिग्री है। जैसे कि ये थर्ड वैकेंसी आप चेकआउट कर सकते हैं जो कि फार्मासिस्ट, सीनियर फार्मासिस्ट की है और आ, कोई भी लोकेशन आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। इसकी व्यू डिटेल में जाकर के यहाँ पर डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं। अगर आपने डी फार्मा, बी फार्मा या एम फार्मा की है तो आप इस वैकेंसी में एज एन फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, एज एन एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। क्या आपको काम करना होगा वो सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है, आप इसे चेकआउट कर दी कर लीजिए और अगर आपको लगता है कि ये आपके लिए वैकेंसी है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर लीजिए। आप इन वैकेंसी में अपने घर बैठे अपने मोबाइल फोन से, लैपटॉप से या फिर कंप्यूटर से अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना होगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ।
देखिए, अब अपोलो में अप्लाई करने के लिए देखिए आपको क्या करना है। सबसे पहले तो आपको अपनी सिटी जो है वो सेलेक्ट करनी है। मैं यहाँ पर दिल्ली सेलेक्ट कर लेती हूँ। अब इसके बाद आपको अपना एरिया सेलेक्ट करना है कि किस एरिया पर आपको जो वैकेंसी है वो देखनी है। 10th पास वाली वैकेंसी बता रही हूँ ना, वो बेसिकली आप फार्मेसी ट्रेनी या अप्रेंटिस की प्रोफाइल के लिए है। फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ अगर आपने 10th पास की है।
और आपके पास ऐसी कोई डिग्री नहीं है जो कि रिलेटेड हो मेडिकल लाइन से, तो आप यहाँ पर फार्मेसी ट्रेनी की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सर्च जॉब के बटन पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए फार्मेसी ट्रेनी की जो वैकेंसी आई है वो ओपन अप होकर के आ जाएगी। आप व्यू डिटेल पर जा कर के क्लिक कीजिए और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, ये प्रॉपर तरीके से आप इसे रीड आउट कीजिए, चेकआउट कीजिए, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन, हंड्रेड परसेंट ये रीड आउट कीजिए, चेकआउट कीजिए कि क्या-क्या आपको यहाँ पर काम करना है। इसके बाद आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, अप्लाई नाउ के जस्ट बटन पर क्लिक करिए। बहुत सिंपल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई जो है यहाँ पर आपको, अ, पैसे नहीं देने, ना ही किसी तरीके के कोई चार्जेस हैं। यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर अपना नाम डालिए। तो मैं फटाफट से यहाँ पर अपना नाम डाल देती हूँ, ईमेल आईडी डाल देती हूँ। देन इसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, साथ साथ आपको अपना जेंडर जो है वो सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको अपनी प्रेफर्ड लोकेशन डालनी है। तो मैंने ऑलरेडी दिल्ली सेलेक्ट किया हुआ है, तो दिल्ली में कौन-कौन सी लोकेशंस पर जो वैकेंसी निकली है वो सारी की सारी यहाँ पर दी है, आप देख सकते हैं। Harinagar, Janakpuri, Janpura market, east Punjabi Bagh, east of Kailash, Dwarka, जो भी लोकेशन है ना, आप जिस भी लोकेशन सूटेबल आपको लगती है वो आप यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर, अ, अपनी सूटेबल लोकेशन जो है, अ, भर देती हूँ। देन इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देती हूँ। अब देखिए नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको ये जो डिटेल्स है वो भरनी ही पड़ेगी और एकदम सही सही भरनी पड़ेगी। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, how did you hear about this job, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर कुछ भी सेलेक्ट कर लीजिए, किस तरीके से आपको पता चला, जॉब पोर्टल्स। इसके बाद आपको अपना रिज्यूमे सेलेक्ट करना है एंड देन इसके बाद एक्सपीरियंस यहाँ पर ज़ीरो, फार्मेसी रिलेटेड एक्सपीरियंस यहाँ पर ज़ीरो डाल दीजिए। जॉब पोर्टल का नेम आप जॉब नाउ 247 डाल दीजिए, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट बटन पर क्लिक करा तो यहाँ पर देखिए, your job application is complete and has been submitted for our review. If your profile is found suitable, an online test link will be sent to your registered mobile number and email within 2 working days. The test link will be valid for 24 hours. You are advised to complete the online test as soon as possible accordingly. Good luck. यानी कि यहाँ पर आपकी जो एप्लीकेशन है ये सूटेबल तरीके से अप्लाई हो चुकी है, पहुंच गई है कंपनी के पास। और आपको यहाँ पर ना दो दिन के अंदर यहाँ पर एक लिंक मिलेगा। आपने जो मेल आईडी लिखी है, जो नंबर दिया है, वहाँ पर आपको दो दिन के अंदर mail ID and phone number पर आपको एक लिंक आएगा apollo pharmacy की तरफ से, ठीक है। उस लिंक को जब आप क्लिक करेंगे तो एक टेस्ट अपेयर होगा। वो टेस्ट को आपको 24 घंटे के अंदर ना कंप्लीट करना होगा। जब टेस्ट को कंप्लीट करेंगे तो फिर यहाँ पर आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी लगेगी apollo pharmacy को तो वो आपको एक लिंक भेजेंगे, उस लिंक में टेस्ट देना होगा और फिर इसके बाद आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। तो गाइज़ ये बिना किसी चार्जेस के मैंने आप सभी के सामने अप्लाई किया है। आप इस वैकेंसी के लिए अपने फ़ोन से, अपने लैपटॉप से, दोनों से ही अप्लाई कर।
सेकेंड कंपनी की बात करें तो दोस्तों इसका नाम है Vodafone. और Vodafone में अगर आपने ग्रेजुएशन की है, अगर आपने बीकॉम की है, बीबीए की है, बीटेक की है, बीसीए की है, तो आपके लिए यहाँ पर कई सारी जॉब अपॉर्चुनिटी इंडिया की लोकेशंस पर आई है। आप यहाँ पर मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं। मैंने आप सभी के सामने खोल रखी है Vodafone की ऑफिशियल वेबसाइट और यहाँ पर, पर आपको देखने को मिल जाएगी जो अपॉर्चुनिटी इंडिया की लोकेशंस पर आई है। गाइस मैं आपको बताना चाहूंगी कि सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना फिल्टर जो है लगाना होगा लोकेशन वाइज। जैसे कि मैंने यहाँ पर इंडिया की लोकेशन का फिल्टर लगाया हुआ है, आपको भी यहाँ पर इंडिया का फिल्टर लगाना है। अगर आप work from home अपॉर्चुनिटी चाहते हैं तो रिमोट फिल्टर लगा दीजिए, और अगर आप अपने ही लोकेशन में वैकेंसी चाहते हैं तो आप और अगर आप अपने ही लोकेशन में वैकेंसी चाहते हैं तो जीपीएस से भी यहाँ पर वैकेंसी जो है वो ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ चेकआउट कर सकते हैं कि पुणे लोकेशन पर दो वैकेंसी आपको दिखाई दे जाएंगी, जो कि आपकी सीनियर मैनेजर और सीनियर मैनेजर की है, जो कि एक पुणे में एक बेंगलोर में है। आप यहाँ पर क्लिक कीजिए और सारी जानकारी जो भी इस वैकेंसी में आपको काम करना हो सारी की सारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। गाइस आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा काफी सारी और भी वैकेंसी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप नीचे एकदम बॉटम में देख सकते हैं, ये वैकेंसी यहाँ पर आपको और भी देखने को मिल जाएगी, जो कि अलग अलग खास करके दो लोकेशन पुणे एंड बेंगलोर में आई हुई हैं। आप चेकआउट कर सकते हैं और इनके अकॉर्डिंग यहाँ पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज अप्लाई कैसे करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ।
देखिए दोस्तों, अप्लाई करना ना अब बहुत ही सिंपल है। जैसे मैंने कई सारी वीडियोस में आपको अप्लाई करना सिखाया है अलग-अलग कंपनियों में, यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से अप्लाई करना है। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करना होगा। अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है, वैसे तो नहीं होगा, लेकिन आप यहाँ पर क्रिएट कर लीजिए। क्रिएट एन अकाउंट के बटन पर आप क्लिक करिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ना तो सबसे पहले आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी, जो कि मैंने स्पेशली आपको अप्लाई करने के लिए एक अपनी ईमेल आईडी बना रखी है, वो मैं यहाँ लिख देती हूँ। फिर से दोबारा से टाइप करनी होगी मुझे यही ईमेल आईडी, तो मैं यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देती हूँ। देखिए आप दोनों ही जगह से अप्लाई कर सकते हैं, आप अपने लैपटॉप से, अपने फ़ोन से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादातर काम जो है ना अपना वो इससे ही करती हूँ, किससे, लैपटॉप से ही करती हूँ। तो कोशिश करिए कि आप भी, अगर आपके पास है लैपटॉप तो आप लैपटॉप से अप्लाई कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी यही सेम वेबसाइट, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया कि सेम ही खुलती है, आप वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ईमेल आईडी लिख ली है। अब मेरे को पासवर्ड चूज़ करना है। जैसे कि हर एक वीडियो में सेम ही प्रोसीजर रहता है काफ़ी सारी कंपनियों का। तो ये दोस्तों आपको यहाँ पर पासवर्ड में एक चीज़ याद रखनी है, आपका पासवर्ड जो है ये आठ कैरेक्टर का मिनिमम होना चाहिए और अठारह कैरेक्टर का होना चाहिए। साथ ही साथ एक अपर केस और एक लोअर केस ज़रूर होना चाहिए और एक नंबर होना चाहिए और आपके पासवर्ड में कोई स्पेशल कैरेक्टर नहीं मांगा गया, ना ही स्पेस मांगी गई। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पर जो है ये डाल देती हूँ। ठीक है, मैंने डाला है, मैंने पासवर्ड यहाँ पर रखा है A capital B C D E F small one two three, ये मैंने पासवर्ड यहाँ रखा है। ठीक है, रीटाइप कीजिए फिर से। ठीक है, यहाँ पर अब मैं मेरे को अपना यहाँ पर अब मुझे अपना फर्स्ट नाम देना होगा, तो मैं जल्दी से अपना फर्स्ट नेम लिख देती हूँ। लास्ट नेम लिखना होगा तो मैं वो भी यहाँ पर लिख देती हूँ। इसके साथ साथ आ, मुझे यहाँ पर अपनी कंट्री चूज़ करनी होगी, तो मेरी country, I love my country, that is India. आपको बता दूं कि यहाँ पर देखिए, अगर आपको न्यू जॉब पोस्टिंग आती है उसकी नोटिफिकेशन चाहिए तो इसको क्लिक कर दीजिए, अदरवाइज़ इसको जो है आप क्लोज़ भी कर सकते हैं। इसके साथ दोस्तों आपको यहाँ पर term and uses to required जो है इस पर प्राइवेसी इनका जो स्टेटमेंट है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। देखिए इस पर आपको ये सारी चीज़ें जो है एक्सेप्ट करनी होगी, एक्सेप्ट कर लीजिए, देन क्रिएट एन अकाउंट के बटन पर आप क्लिक कीजिए। ठीक है, यहाँ जो मेरा अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। अब मेरे को अब मुझे अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए ये आपको सारी चीज़ें भरनी होगी। ठीक है, एज इट इज़ आपको भरनी होगी, आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी। तो यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको अपना रिज्यूमे यानी कि सीवी जो है वो यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो मैं अपना यहाँ पर सीवी अटैच कर देती हूँ। तो गाइज़ मैंने यहाँ पर रिज्यूमे अपना अटैच कर दिया है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से अपनी पूरी जानकारी देनी होगी। यहाँ पर जो जो चीज़ें मैंने भर रखी थी वो आ चुकी हैं ऑलरेडी, और यहाँ पर सारी चीज़ें जो मेरे रिज्यूमे में है ना वो सारी चीज़ें यहाँ ऑटोमेटिकली आ गई हैं। जो नहीं है वो मुझे यहाँ पर फिल करना होगा। जैसे कि यहाँ तो आपको यहाँ पर ना अपनी सारी फॉर्मल एजुकेशन के बारे में डिटेल देनी होगी, कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने कौन सी डिग्री हासिल की है, और कौन सी लोकेशन से की है, कौन से सेक्टर से की है और कौन सी कंट्री से करी है, कब आपने स्टार्ट करा था वो जो जिसके भी बारे में आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं मास्टर्स के बारे में अपनी इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ तो कब स्टार्ट किया था और कब एंड हुआ था ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसके लिए आप ज़रूरी है कि आप अपनी मार्कशीट लेकर के आएँ और मार्कशीट लेकर के आने के बाद ही यहाँ पर जो है सही सही इन्फॉर्मेशन डालें, क्योंकि इसका इम्पैक्ट बहुत जो है पड़ता है।
जब आप इंटरव्यू के दौरान जाते हैं तो ये सीवी जो जो इन्फॉर्मेशन है ना, इसके बेसिस पर ही आपको लोग लोग जो है वो सेलेक्ट करते हैं। तो आप यहाँ पर अपनी इन्फॉर्मेशन करेक्ट करेक्ट डालिएगा, ठीक है। इसके बाद सर्टिफिकेशन अगर कोई है तो वो डाल दीजिए। लैंग्वेज यहाँ पर आप डाल दीजिए, कौन कौन सी लैंग्वेज अगर आपको आती है तो यहाँ पर इंग्लिश में डाल देती हूँ। मैं सब में फ्लुएंट फ्लुएंट डालती हूँ क्योंकि मैं अच्छे से बोल सकती हूँ, ठीक है। अगर आपको और लैंग्वेजेस ऐड करनी है तो वो आप डाल सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं हिंदी, ठीक है। लैंग्वेज आपको ये सारी जॉब स्पेसिफिकेशन देनी होगी, कहाँ कहाँ आपने काम किया है, कैसे कैसे आपने काम किया है। देखिए दोस्तों, मैंने ये अपनी सारी इन्फॉर्मेशन डाल दी है। मैंने अपने अप, मैंने अपने डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड कर दी है, प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से भर दी है, प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट भर दी है, फॉर्मल एजुकेशन भर दी है, सर्टिफिकेट एंड लाइसेंसेस मेरे पास कुछ नहीं है तो वो भी भर दिया है, वो ऑप्शनल है आप सभी के लिए। लैंग्वेज मैंने भर दी है। अब जॉब स्पेसिफिकेशन इन्फॉर्मेशन डालनी है, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं फिल करेंगे तो आगे फॉर्म नहीं बढ़ेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया कि आपने पहले कभी Vodafone में काम किया है तो नो डाल दीजिए, अगर किया है तो येस डाल करके ये दोनों चीज़ें भी आपको भरनी होगी। फिर इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपने इंटरव्यू दिया है क्या Vodafone में लास्ट थ्री मंथ में, तो अगर दिया है तो येस कर दीजिए, नहीं दिया तो नो डाल दीजिए। फिर यहाँ पर देख सकते हैं कि कोई एम्प्लॉय आपका Vodafone, कोई रिलेटिव आपका एम्प्लॉय, कोई रिलेटिव आपका आ, काम कर रहा है Vodafone में, तो मेरा नहीं कर रहा है तो मैंने नो डाल दिया। अगर हाँ तो फिर देखिए उनका नाम और कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ देना होगा। आपको इस वैकेंसी के बारे में कैसे पता चला, तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं। एजेंसी के लिए के थ्रू, कैंडिडेट रेफरेंस के थ्रू, किसी ने बताया आपको पर्सनली, एम्प्लॉय रेफरल के थ्रू, ग्रुप ट्रांसफ़र के थ्रू, किसके थ्रू पता चला, तो आप यहाँ पर वो क्लिक कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर कन्वर्सेशन डाल दीजिए आप, अगर आप चाहें तो इनमें से कोई भी जो है ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। सैलरी एक्सपेक्टेशंस लिखना बहुत ज़रूरी है, जिस प्रोफाइल में आप अप्लाई करने जा रहे हो उसके अकॉर्डिंग आप सैलरी एक्सपेक्टेशंस डालना, अपनी लास्ट सैलरी से ज़्यादा ही डालना, कम मत डालना, ठीक है। नोटिस पीरियड अगर आपका कोई है तो वो चूज़ कर लीजिए। इसके बाद नीचे आ जाइए, यहाँ पर आई एक्सेप्ट द पॉलिसी पर क्लिक कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद अप्लाई का जो बटन है ना, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर अप्लाई के बटन पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर प्रॉपर तरीके से अप्लाई कर सकेंगे। कि मेरे पास आ गया your application has been sent, thank you. मेरी एप्लीकेशन जो है ये प्रॉपर तरीके से Vodafone में जो वैकेंसी आई है जिसके लिए मैंने अप्लाई किया है वहाँ पर सक्सेसफुली पहुँच गई है।
अब उनको मेरी प्रोफाइल अच्छी लगेगी, उनको मेरा रिज्यूमे अच्छा लगेगा, तो फिर मेरे पास मेल आ जाएगा या जो नंबर मैंने दिया है वहाँ पर कॉल आ जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर जो है इस तरीके से सेम अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपके सामने ही अप्लाई किया है, फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई किया है, किसी तरीके के कोई पैसे नहीं लगे और ना ही इंटरव्यू के दौरान यहाँ पर किसी तरीके के कोई पैसे आपसे चार्ज किए जाएंगे। गाइस, हर एक वीडियो में बोलती हूँ कि कभी भी आपको किसी को भी पैसे नहीं देना। ऐसे लोग जो पैसे चार्ज करते हैं वो लोग फेक होते हैं, तो आपको बचना है, हंड्रेड परसेंट सिक्योर तरीके से अप्लाई करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने सक्सेसफुली अप्लाई कर दिया है, आप भी चाहें तो इसी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं।
तो गाइज, आपको मैंने सारी जानकारी दी और आपको मैंने बताया कि आप कैसे इन वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन सी पोस्ट पर वैकेंसी आई है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक कीजिए और इसी तरीके की वीडियो के लिए आप हमारा YouTube channel job now twenty four seven dot com को सब्सक्राइब कीजिए। गाइज, इससे पहले मैं एक वीडियो लेकर के आई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप पार्ट टाइम इनकम घर बैठे कैसे कमा सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं आप सभी के लिए अपनी टीम से ग्राफिक डिजाइनिंग का कोर्स डिजाइन करवाऊं तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। 500 से ज्यादा कमेंट आते हैं तो मैं आप सभी के लिए free of cost graphic designing का कोर्स अपनी टीम से डिजाइन करवाऊंगी। और अगर आप मुझसे कुछ पर्सनल क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं और वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो गाइस, मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ और धमाकेदार इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, कोई जॉब वैकेंसी या किसी इंटरव्यू के साथ। तब तक के लिए thank you so much and bye bye.